अपने जीवन में जरूरत के हिसाब से और पॉश्टिक खाना खाना ही बहतर सेहत का उधारन होता है अगर गाउं और छोटे शेहरों की बाद छोड़ दें तो मेट्रो सिटीज की लाइफ स्टाइल बिजी होती है ऐसे में सेहत पर असर पढ़ना तो लाजमी है बहतर लाइफ के लिए कुछ हेल्टिप्स का पालन करना जरूरी है आज हम आपको ऐसे ही कुछ टिप्स बताएंगे जिसकी मदद से आप स्वास्त जीवन जी सकेगे हम अच्छा खाना अच्छी सेहत रखने के लिए खाते हैं मगर जरा सोचिए अगर अच्छा खाना खाने से भी सेहत खराब हो जाए तो आप क्या करेंगे आपने अपने बड़ों को कहते सुना होगा कि खाना खाने के बाद नहाना नहीं चाहिए विशेशग्यों की माने तो खाने के बाद नहाने से बौड़ी टेंपरेचर कम हो जाता है खाने के बाद रक्त का प्रवा पाचन क्रिया की और होना चाहिए लेकिन नहाने से रक्त का प्रवा तो अच्या की और होने लगता है जिससे हमारी बॉडी का टेंपरेचर भी कम हो जाता है और पाचन क्रिया प्रभावित होती है ऐसी ही एक दूसरी वज़े है कि खाने के बाद तुरंट सोना भी नहीं चाहिए एक्सपर्ट की माने तो खाने के तुरंट बाद सोने से खाना पचाने के लिए पाचन क्रिया को काफी मेहनत करनी पड़ती है जिसके चलते वजन बढ़ने जैसी शिकायते सामने आती है वैसे तो दूमरपान सेहत के लिए किसी भी समय अच्छा नहीं है लेकिन खाने के फौरन बाद दूमरपान से आतों और फेफडों पर काफी बुरा प्रभाव पड़ता है ऐसा करने से कैंसर जैसी बीमारियों के चांसे ज्यादा बढ़ जाते है खाना खाने के तुरंट बाद फलों के सेवन से भी बचना चाहिए ऐसा करने से कब्स की शिकायत ज्यादा बढ़ जाती है आपको बतादें दोपहर के खाना खाने के बाद उनका पाचन देर से होता है इस दोरान पेट में ज्यादा देर तक खाना रहने से सडन और एसिड होने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है आमतोर पर लोग खाना खाने के बाद चाय पीते हैं लेकिन ऐसा करना खतरनाक हो सकता है खाना खाने के फॉरन बाद चाय पीने से पेट में एसिड बनने लगता है जिससे प्रोटीन बनने में काफी दिक्कत होती है ऐसे में खाने के एक दो घंटे बाद ही चाय पीनी चाहिए तो ये थे कुछ सुजाव एक स्वस्त जीवन जीने के लिए हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में कुछ छोटी छोटी बाते ऐसी हैं जिन पर अगर ध्यान ना दिया जाए तो हम बिमार पर सकते हैं हम रखें आपका ख्याल